अभी नंदन अभार आदर नमस्कार मैं कुंदन कुमार सिंग महामना एजुकेशन हब के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूँ तो दोस्तों इस वीडियो के माधिम से आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि राश्ट्रिय मिलिटरी स्कूल्स में एडमिशन हे तू जो एंटरंस एग्जामनेशन बाइस दिसंबर को सफलता पुरुबक कंड़क्ट किया गया था उसका रेजल्ट आ चुका है आप सभी अपने रेजल्ट देख सकते हैं और फिर उसके बाद आपको डेट दिया जाएगा जिसमें मेडिकल और बाकी प्रोसेजर से हो करके गुजारना होगा और फाइनली साल दोहजार बीस एप्रिल तक आपका एडमिशन हिंदुस्तान के one of the best institutions यानि कि राश्ट्रिय मिलिटरी स्कूल्स जो कि हि और ये लिंक मैं इसके description में भी डाल दूँगा वहाँ पर भी click करने के बाद directly आप इसके official website पर जा सकते हैं इसके बाद आपके सामने ये home page खुलेगा जो अभी आप screen के उपर देख रहे हैं इसको मैं थोड़ा बड़ा करता हूँ आपको दिखाने के लिए देखिए सबसे उपर ही लिखा है latest news में CET results 2021 CET results uploaded तो यहाँ पर click करना होगा CET results uploaded पे इसको जैसे ही आप click करेंगे तो आपके सामने roll number और किस class के लिए apply गया था class 6 या 9 और date of birth यहाँ पर feel करना है इसके बा उसे साब से अपना plan कर सकते हैं कि medical के लिए कहां जाना है कौन से military hospital में जाना है और बागी चीज़े कब करनी है तो कृप्या करके इस वीडियो को maximum लोगों तक share किजिएगा क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसका weight कर रहे थे बहुत दिनों से और यह finally उनके जो है यह घडिय हुई जो weight की घडिया थी और अब वो अपना result देख करके और बागी चीज़े प्लान कर सकते हैं आपको रास्ट्रिय मिलिटरी स्कूल के बारे में बता दू कि यह हिंदुस्तान में पांच है एक है चैल दूसरा है अजमेर तीसरा है धोलपूर चौथा है बैंगलोर और प चीज़े all-round development बच्चों को इस तरीके से करवाते हैं कि ओ कल को इंडियन आर्मी इंडियन नेवी और इंडियन एर फोर्स में एक भावी ऑफिसर बन सके अगर ये वीडियो आपको पसंद आ गया तो क्रिपया करके लाइक कर दिजेगा मैक्सिम लोगों तक शेयर तो करना ह नहीं करना है और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दू सब्सक्राइब और दोंट फॉर्गेट तो प्रेस्ट बेल आइकन सो दाट यू कूंट पिस अनी वीडियो इन फूचर यंग लडीज औं जेंडमान थेंक यू फो वाचिंग और लड़ बस पुरिय।